गुड मॉर्निंग गाइस, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं 7 सितंबर के Current Affairs. इससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन हैं उनको डिटेल्स के साथ, क्विज और PDF के साथ आज हम इस क्लास की शुरुआत करेंगे। लेकिन इस क्वेश्चन को शुरू करने से पहले हम लोग कल के क्वेश्चन का रिवीजन करेंगे। तो आइए देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन हमारा कि किस देश ने यूएई तक पहुंचने के लिए सभी देशों से उड़ानों को अपने आसमान को पार करने की अनुमति दिया है? तो सऊदी अरब ने ये किया है। अगला क्वेश्चन है हमारा, हिचमे मेचीची को किस देश में नए प्रधानमंत्री के रूप में नामित किया गया है? तो ट्यूनेशिया में इनको नियुक्त किया गया है। अगला है हमारा कि वाटर हीरोज शेयर और स्टोरीज प्रतियोगिता शुरू किया गया है किस मंत्रालय के द्वारा? तो जल शक्ति मंत्रालय के द्वारा इसे शुरू किया गया है। फिर हमारा स्कीम से क्वेश्चन है कि वन नेशन वन कार्ड, यहाँ पे वन राशन कार्ड जो स्कीम है इसमें हाल ही में कौन से दो नए यहाँ पे राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश सम्मिलित हुई हैं? तो लद्दाख और लक्षद्वीप, ये दो सम्मिलित हुए हैं इसमें। और इसके बाद जो टोटल संख्या हो गई वो कितनी हो गई है? 26 राज्य और केंद्र शासित प्रदेश इस स्कीम में सम्मिलित हो चुके हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा कि संयुक्त राष्ट्र द्वारा कब तक सभी बच्चों और युवाओं को इंटरनेट से जोड़ा जाएगा? तो 2030 तक। ठीक। अगला है हमारा कि कैलाश मानसरोवर के पास सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल स्थापित की गई है, तो ये किसने किया है? तो चीन ने किया है। नेक्स्ट है हमारा कि नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो में पहली महिला महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? उषा पांडे को। अगला हमारा कि वैश्विक नवाचार सूचकांक में भारत किस स्थान पे है? तो भारत 48 रैंक पे है। ठीक। अगला क्वेश्चन हमारा कि अंगारा अप्पा जी और गोविंद पटनायक नाम के दो भारतीय नागरिक को आतंकवादी घोषित किए जाने वाले पाकिस्तान की मांग को किस समिति ने रद्द किया है? तो संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद ने इसको रद्द कर दिया है। अब हम लोग शुरू करेंगे आज का क्वेश्चन, और पहला जो क्वेश्चन है वो हमारा है किससे? ये इंटरनेशनल रिलेशन से है। सबको पता है एससीओ का आयोजन चल रहा है, शंघाई सहयोग संगठन, और इसमें भारत को किसने रिप्रेजेंट किया है? हमारे रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह, उन्होंने। ठीक है, इसके लिए ये 3 दिवसीय मॉस्को के दौरे पर गए हैं, और मॉस्को कहाँ पे है? रशिया में है। ठीक, इस दौरे में इन्होंने क्या किया है कि भारत और रूस ने एक अत्याधुनिक हथियार ए के टू जीरो थ्री राइफल बना बनाने के लिए अब भारत में जो ये राइफल बनाया जा सकता है, इस समझौते के अंतिम रूप को फाइनल कर लिया। तो क्या ये सही है? बिल्कुल सही बात है। अब जो हमारा ए के टू जीरो थ्री राइफल है ये ए के फोर्टी सेवन का नवीनतम रूप है। आप सभी को पता है ए के फोर्टी सेवन की कितना ज़्यादा चर्चित रहा है। ठीक, तीसरा ये है कि इसके साथ साथ रशिया ने एक स्टेटमेंट दिया है कि वो पाकिस्तान के साथ जो उसकी नो आर्म सप्लाई की पॉलिसी है उसको जारी रखेगा। ठीक है, तो रूस देखिए शुरू से ही भारत का एक मित्र राष्ट्र रहा है। इसके अलावा अगर हम लोग बात करें कि भारतीय संविधान जिसे हम लोग मिली जुली खिचड़ी की संज्ञा देते हैं, तो उसमें जो मूल कर्तव्य है वो कहाँ से लिया गया है? रशिया से लिया गया है। ठीक है, और जब हम लोग ट्रिक याद करते हैं तो उसमें ऐसे ही याद करते हैं कि भारत की मदद करना रूस का मूल कर्तव्य है और इसी तरीके से मूल कर्तव्य लिया गया है रसिया से। ठीक, तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए बी सी तीनों सही है। तो राइट आंसर क्या है? Option number four is the right answer. देखते हैं इस क्वेश्चन के डिटेल के बारे में। दो चीजें याद रखिएगा कि यहाँ पे अब जो A K two O three rifle है ये भारत में भी निर्मित होगी बड़े पैमाने पे, और ये ए के फोर्टी सेवन का ये नवीनतम और उन्नत रूप है। ठीक है, जो किसकी जगह लेगा? इंसॉस राइफल की जगह लेगा। बात आती है मैन्युफैक्चरिंग किसके तहत होगी, तो संयुक्त उद्यम भारत रूस राइफल प्राइवेट लिमिटेड के तहत इसको बनाया जाएगा। इसकी स्थापना आयुध निर्माणी बोर्ड और कलाशनिकोव कंसर्न तथा रोशबो नेक्सपोर्ट के बीच हुई है। अगर मैं आपको बता दूं तो यहाँ पे मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि रूस की कैपिटल मॉस्को में ये हिस्सा लेने पहुंचे थे हमारे रक्षा मंत्री सेकेंड ऑफ सितंबर को। फिर है हमारा कि जी ट्वेंटी विदेश मंत्रियों की बैठक में अध्यक्षता किस देश ने लिया है, तो यहाँ पे इस इमेज को देखने से आपको क्या लग रहा है कि ये वर्चुअल मीटिंग है। ठीक है, तो इस वर्चुअल मीटिंग में अध्यक्षता किस देश ने किया है? सऊदी अरब ने इसकी अध्यक्षता किया है। ठीक, अब हुआ क्या है इसमें, किस मतलब मुख्य विषय क्या रहा है, तो कोरोना महामारी के दौरान सीमा पार अंतर्राष्ट्रीय सहयोग को मजबूत करने पर चर्चित रहा है ये पूरा मुद्दा। और यहाँ पे भारत को रिप्रेजेंट किया हमारे विदेश मंत्री जयशंकर जी ने। तो इन्होंने तीन बिंदुओं पर ध्यान रखते हुए कहा है कि लोगों की समन्वित सीमा पार आवाजाही आवाजाही पर जी ट्वेंटी के स्वैच्छिक विकास का प्रस्ताव इन्होंने रखा है। ठीक है, और इसके साथ साथ भारतीय विदेश मंत्री ने विश्व के सभी देशों से विदेशी छात्रों के हितों की रक्षा सुनिश्चित करने और विदेशों में फंसे हुए समुद्री नाविकों को उनके देश तक पहुंचाने की सुविधा उपलब्ध कराने का आग्रह किया। तो कोई भी समिट होता है तो उसमें ग्लोबल जो ऐसा मुद्दा हो जिससे कि लोगों का हित जुड़ा हो या अर्थव्यवस्था का हित जुड़ा हो या राष्ट्र का हित जुड़ा हो, इन मुद्दों पर चर्चा की जाती है। तो यही है हमारा जी ट्वेंटी समूह। अगर हम लोग एक शब्द में कहें तो जी ट्वेंटी समूह उम्मत उन्नत और उभरती हुई अर्थव्यवस्था वाले बीस देशों का एक समूह है जिसकी स्थापना हुई थी उन्नीस में पूर्वी एशियाई वित्तीय संकट के बाद 1999 में यूरोपीय संघ और विश्व की उन्नीस अन्य प्रमुख अर्थव्यवस्थाओं के केंद्रीय बैंक गवर्नर तथा वित्त मंत्रियों के एक फोरम के रूप में की गई थी। अब जी ट्वेंटी है तो ऑब्वियस सी बात है ग्रुप ऑफ ट्वेंटी कंट्रीज होगा। कौन कौन से कंट्री है इसमें? अर्जेंटीना, ऑस्ट्रेलिया, ब्राजील, कनाडा, चीन, यूरोपीय संघ, France, Germany, Bharat, Indonesia, Italy, Japan, Mexico, रूस, सऊदी अरब, दक्षिण अफ्रीका, दक्षिण कोरिया, टर्की, ब्रिटेन और संयुक्त राज्य अमेरिका सम्मिलित है। ठीक, जी ट्वेंटी की जितनी भी सबमिट होगी between first of December to two thousand nineteen to thirty November two thousand twenty, तो इसकी अध्यक्षता कौन करेगा? उसकी अध्यक्षता सऊदी अरब करेगा। ठीक है, इसीलिए आप देख रहे होंगे कि जो भी अब तक के G twenty last one year में जो भी जितनी भी सबमिट हुई है उसकी अध्यक्षता किसने किया है? सऊदी अरब ने किया है। चलिए नेक्स्ट है हमारा कि हाल ही में प्रश-, चर्चित प्रसिद्ध मरुस्थल दस्ते लुट ये किस स्थान पे स्थित है? तो दस्ते लुट स्थित है हमारा ईरान में। ठीक है, कहाँ पे स्थित है? ईरान में स्थित है दस्ते लुट। क्यों पढ़ रहे हैं? है तो ये करंट, तो करंट में हम स्टैटिक का क्वेश्चन क्यों पढ़ रहे हैं? क्योंकि अभी यहाँ पे मीठे पानी के क्रस्टेशिया की एक नई प्रजाति की खोज की गई है और इसके पहले ही क्रस्टेशिया की चार प्रजातियां पाई जा चुकी हैं। ठीक है, तो ईरान में इसकी खोज की गई है। तो ईरानी संरक्षण के जीव विज्ञानी हादी फहीमी के सम्मान में इस नई प्रजाति का नाम क्या दिया गया है? फॉलोक्रिप्टिस फहीमी। ठीक है, जिनके वर्ष 2018 में एक हवाई जहाज दुर्घटना में मृत्यु हो जाती है। अब तो हम लोग दस्ते लूट की भी बात कर लेते हैं क्योंकि इंपॉर्टेंट मरुस्थल है। तो ये दुनिया का 25वां सबसे बड़ा और ईरान का दूसरा सबसे बड़ा रेगिस्तान है। आप लोग के लिए क्वेश्चन है कि ईरान का सबसे बड़ा मरुस्थल या रेगिस्तान कौन है सा है। ठीक है, ये आपको बताना है। इसके अलावा मैं आपको बता दूं, ये सब देखिए, ये सब मैपिंग से याद करने वाले हैं। तो नितिन सर ने ज्योग्राफी मैपिंग से पूरा पढ़ाया है, जहां पे भी मैप के थ्रू आपको याद रखना, आप प्लेलिस्ट सर्च करके वहां से ईजिली पढ़ सकते हैं। ठीक है, तो इसका नाम क्या है? दस्ते लुट, जिसे दस्ते काविर या फिर काविरे नमक के नाम से या फिर ग्रेट सॉल्ट डेजर्ट के रूप में भी जाना जाता है। ठीक है, याद रखिएगा। 17 जुलाई 2016 को यूनेस्को की विश्व विरासत स्थल की सूची में इसको शामिल किया गया है। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। हाल ही में 14 सितंबर से शुरू होने वाले मानसून सत्र में किन प्रावधानों पर प्रतिबंध लगाया गया है? ठीक है, तो यहाँ पे देखिए तीन प्रकार के सत्र होते हैं संसद में। बजट सत्र होता है, मानसून होता है, उसके बाद शीतकालीन सत्र होता है, जिसमें मैंने आपको बताया था कि अब मानसून सत्र अभी कुछ दिन पहले ही हम लोगों ने पढ़ा था कि मानसून सत्र जो होगा ये 14 सितंबर को शुरू होगा और 1 अक्टूबर में चलेगा ये। ठीक है, तो 15-16 दिन ये चलने वाला है हमारा मानसून सत्र। अब इसमें दो काल होते हैं, एक प्रश्न काल होता है, एक शून्य काल होता है। इन दोनों पर प्रतिबंध लगा दिया गया है कि ये दोनों नहीं चलेंगे। ठीक है, तो इस पे और इसके साथ साथ जो विपक्षी सांसद थे इन्होंने कहा कि इसकी आलोचना की और कहा कि इससे वे सरकार से प्रश्न करने का अधिकार खो देंगे। बहुत बड़ी बात कह दिया है। आप में से बहुत लोग जो पॉलिटी पढ़े होंगे या फिर अगर हमारी राज्य व्यवस्था की सीरीज जाके वो देखेंगे तो उसमें इन सब टॉपिक के बारे में एक एक मुद्दे पर पूरा चर्चा किया गया है, पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए, ठीक है। तो फिलहाल ये हमारा करंट का क्वेश्चन है, तो थोड़ा बहुत तब भी हमें जानना चाहिए, ठीक। तो प्रश्नकाल होता क्या है कि संसदीय कार्यवाही का पहला वन आवर जो होता है ये प्रश्नकाल के लिए निर्धारित होता है। इस अवधि के दौरान संसद सदस्यों द्वारा मंत्रियों से प्रश्न पूछे जाते हैं और इन जनरल मंत्री क्या करते हैं, इस क्वेश्चन का उत्तर देते हैं। ये भी दो तीन श्रेणी के, मतलब प्रश्नकाल अगर हमने आपको दे दिया तो जैसे होता है ना टोटल क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं तो अलग-अलग टाइप के क्वेश्चन होते हैं, ठीक। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, डिटेल क्वेश्चन हो गया, मिलान करना है, ठीक है। तो उसी तरह संसद में भी प्रश्नकाल में कई तरह के क्वेश्चन होते हैं, तारांकित प्रश्न, अतारांकित प्रश्न, अल्प सूचना प्रश्न। क्यों कैटेगराइज किया गया? क्योंकि ये जो टाइमिंग रखा गया ना, ये टाइम बहुत कम है, तो इसमें प्रायोरिटी लेके क्वेश्चन पूछने की विधि है। तो तारांकित प्रश्न ये होते हैं ऐसे प्रश्न जिसका उत्तर मंत्री मौखिक रूप से दे देता है और इन प्रश्नों पर अनुपूरक प्रश्न पूछे जाने की अनुमति होती है। अतारांकित कौन से होते हैं? जिसका उत्तर मंत्री द्वारा लिखित रूप में दिया जाता है और यहाँ पे अनुपूरक प्रश्न पूछने का अवसर नहीं मिलता है, ठीक है। तीसरा है हमारा अल्प सूचना। तो इस प्रकार के प्रश्नों को कम से कम 10 दिन से पहले नोटिस देकर पूछा जाता है और इसका उत्तर जो है वो मंत्री को मौखिक रूप से देना पड़ता है, ठीक। तो ये तो जान लिया आपने प्रश्नकाल के बारे में। अब हम लोग जानेंगे शून्यकाल के बारे में, ठीक है। तो शून्यकाल जो है एक संसदीय कार्य प्रणाली है जिसका इसका एक अनौपचारिक साधन है। संसद सदस्य बिना किसी पूर्व सूचना के शून्यकाल में किसी भी मुद्दे को उठा सकते हैं और ये जो शून्यकाल होता है ये प्रश्नकाल के ठीक बाद आता है, बोले तो 12 से 1 के बीच में, ठीक है। संसदीय प्रक्रिया में यह नवाचार भारत की देन है जिसमें लोगों को अथॉरिटी दी जाती है कि आप अपने प्रश्न पूछ सकते हैं, ठीक, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। लेटेस्ट ड्रीम के लेखक कौन है? तो लेटेस्ट ड्रीम के लेखक हैं पोप फ्रांसिस। राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number four is the right answer, ठीक है। तो यहाँ पे इस बुक को ये दिसंबर 2020 में रिलीज करेंगे। इसमें पोप फ्रांसिस बताते हैं कि कैसे संकट किसी व्यक्ति को उसके जीवन में आने वाली समस्याओं से निपटने की कला सिखाता है। पोप फ्रांसिस और उनके जीवन के बारे में लिखने वाले लेखक ऑस्टिन इवरेक के बीच दुनिया भर में कोरोना वायरस प्रकोप के बाद हफ्तों में कई आदान प्रदान का एक परिणाम है। ठीक है, अगर हम लोग ऑस्टिन की बात करें तो ये एक रोमन कैथोलिक पत्रकार हैं, समीक्षक हैं और ब्रिटेन से बाहर आधारित लेखक हैं। इस पुस्तक को सीमन एंड सिस्टर द्वारा प्रकाशित किया जा रहा है। इसे अंग्रेजी और स्पेनिश संस्करणों के साथ जारी किया जाएगा। तो अभी ऐप का इमेज आ गया, तो जिन लोगों ने अभी तक ऐप को इंस्टॉल नहीं किया वो ऐप को इंस्टॉल कर लेंगे, रेटिंग और रिव्यू देना नहीं भूलेंगे। अगला है हमारा कि 5 सितंबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो मैक्सिमम लोगों को पता है कि शिक्षक दिवस, जबकि 5 सितंबर को दो दिवस मनाया जाता है। एक है अंतरराष्ट्रीय चैरिटी दिवस। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number three is the right answer. ठीक है, शिक्षक दिवस आप सभी को पता है कि भारत के पहले उपराष्ट्रपति तथा दूसरे राष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन की जयंती 5 सितंबर को होती है और उनका जन्म 5 सितंबर 1888 में हुआ था और उन्हीं को सम्मान देने के लिए शिक्षक दिवस की शुरुआत की गई थी। उन्नीस सौ चौवन में इनको सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार भारत रत्न से भी सम्मानित किया गया। इसके अलावा 1931 में इनको नाइटहुड, उन्नीस में British Royal Order of Merit की मानद सदस्यता से सम्मानित किया गया। इनका नाम कई बार नोबेल अवार्ड के लिए भी गया है। ठीक है, शांति के पुरस्कार, नोबेल शांति पुरस्कार के लिए कई बार इनका नामांकन भी हुआ है। ठीक है, याद रखिएगा। अब दूसरा आता है हमारा अंतरराष्ट्रीय चैरिटी दिवस। ठीक है, अगर हम लोग चैरिटी की बात करें तो इसमें आप बताइए भारत में कौन सबसे ज्यादा चर्चित है? मदर टेरेसा। ठीक है, तो संयुक्त राष्ट्र द्वारा 5 सितंबर को वैश्विक स्तर पर अंतर्राष्ट्रीय चैरिटी दिवस मनाया जाता है। इस दिन जो भी स्वयंसेवी होते हैं, लोक हितैषी कार्यक्रमों के माध्यम से दूसरों की मदद करने के लिए दुनिया भर के लोगों, गैर सरकारी संगठनों और हितधारकों को संवेदनशील बनाने, जुटाने के लिए मनाया जाता है। संयुक्त राष्ट्र ने 5 सितंबर को कलकत्ता में हुए मदर टेरेसा के निधन की वर्षगांठ को चिन्हित करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय चैरिटी दिवस की शुरुआत किया। ठीक, आपको पता होना चाहिए कि 1979 में शांति का नोबेल पुरस्कार दिया गया था मदर टेरेसा को। फिर हमारा कि किस देश की एक शीर्ष अदालत ने हिंदू विधवा महिलाओं को कृषि और गैर कृषि जमीन दोनों पर अधिकार देने की घोषणा किया है? तो बांग्लादेश ने यह घोषणा किया है। ठीक है कि अब महिलाएं अपने दिवंगत पति की कृषि भूमि और गैर कृषि भूमि की हकदार है। ठीक, और अदालत के इस फैसले के साथ साफ है कि अब अपने पति की संपत्ति पर अधिकार का रास्ता साफ हो चुका है। ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है हमारा कि सुप्रीम कोर्ट में अनिवार्य अंग्रेजी माध्यम के लिए किस राज्य के फैसले के खिलाफ आदेश पर रोक लगाने से इनकार कर दिया है? तो सुप्रीम कोर्ट ने आंध्र प्रदेश की इस पिटीशन पर यहाँ पे रोक लगा दिया है। इससे पहले जगन मोहन रेड्डी के नेतृत्व वाली आंध्र प्रदेश की सरकार ने अंग्रेजी 2020-21 के शैक्षणिक वर्ष से एक से छः के सरकारी स्कूल के छात्रों के लिए माध्यम बनाने की बात किया था। ठीक, अगला है हमारा वर्चुअल रूप से आयोजित पांचवी ब्रिक्स संस्कृति मंत्रियों की बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया है? तो प्रहलाद सिंह पटेल ने किया है, जो कि हमारे केंद्रीय संस्कृति एवं पर्यटन राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार हैं। ठीक, तीन सितंबर को वर्चुअल रूप से इसका आयोजन हुआ है और इसमें जो बातें की गई हैं उसमें है कि वर्ष 2021 के अंत तक ब्रिक्स अलायंस ऑफ म्यूजियम के तत्वाधान में साझी विषय वस्तुओं पर एक डिजिटल ऑनलाइन प्रदर्शनी की मेजबानी करने की संभावनाओं को खोजना है। ठीक, ब्रिक्स अलायंस ऑफ लाइब्रेरीज के तत्वाधान में 2021 में भारत की ब्रिक्स प्रेसिडेंसी के दौरान ब्रिक्स कॉर्नर खोलना या कॉर्नर ब्रिक्स देशों के इतिहास एवं संस्कृति के बारे में सूचना देगा। अब ब्रिक्स यहाँ चर्चा में आया है तो ब्रिक्स की स्थापना कब हुई है? 2009 में, और पहला सम्मेलन हुआ है रशिया में। अंतिम रूप से ब्रिक्स में कौन जुड़ा था? यहाँ पे साउथ अफ्रीका जुड़ा था। इससे पहले इसका नाम क्या था? ब्रिक। और ये जो शब्द था इसके प्रतिपादक कौन थे? तो रूस के हैं जिम ओ नील थे। ठीक, भारत में पहली बार ब्रिक्स का सम्मेलन कब हुआ? 29 मार्च 2012 होटल ताज नई दिल्ली में इसका सम्मेलन हुआ। अगला क्वेश्चन हमारा कि किस राष्ट्रीय उद्यान में 3000 हेक्टेयर से अधिक अतिरिक्त भूमि शामिल करने को मंजूरी मिला है? तो यहाँ पे काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान है जो हो जाएगा हमारा राइट आंसर। यहाँ पे 3000 हेक्टेयर की अतिरिक्त भूमि शामिल किया जाएगा। यह बेहतर वन्यजीव संरक्षण और भविष्य में मानव तथा वन्यजीवों के बीच संघर्ष की स्थिति को कम करने की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम है। ठीक है, अतिरिक्त भूमि शामिल होने के साथ राष्ट्रीय उद्यान का कुल क्षेत्रफल बढ़कर 914 वर्ग किलोमीटर हो जाएगा। पता होना चाहिए कि काजीरंगा जो राष्ट्रीय उद्यान है ये कहाँ पे स्थित है? असम में स्थित है। और यहाँ पे चार बड़ी प्रजातियां हैं, राइनो हो गया, हाथी, रॉयल बंगाल टाइगर और एशियाई जल भैंस। ठीक है, तो ये इन पे केंद्रित है, इनके संरक्षण के प्रयासों को काफ़ी ध्यान दिया जाता है। और इसके अलावा विश्व में लुप्त प्राय एक सींग वाले गैंडों का सबसे बड़ा निवास है। उद्यान में लगभग 2400 गैंडे और 121 बाघ हैं। तो ये थे हमारे आज के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और लाइक करना ना भूलें। डेली अपडेट्स पाने के लिए बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें। Thank you friends, thank you so much.